दोस्तों, यदि आप railway में जॉब करते हैं तो रेल की तरफ से हर एक कर्मचारी को पास दिया जाता है, जिसके माध्यम से आप लोग किसी भी ट्रेन में ticket book कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको हम ऑनलाइन पास अप्लाई करने के लिए, साथ ही पास के माध्यम से ट्रेन में ticket book करने के लिए, इसके अलावा यदि आप ट्रेन में ticket book कर लिया है तो आप उसे कैंसिल कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं।
दोस्तों, आप गूगल ओपन कर लेंगे और आप यहाँ पर टाइप कर लेंगे HRMS। चलिए हम सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर जैसे ही सर्च करेंगे HRMS login, यहाँ पर देखिए आ जाएगा H R M S dot Indian rail dot G O V dot in. आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए HRMS में लॉगिन करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर H R M S I D fill up कर लेंगे। यहाँ पर लॉगिन पासवर्ड फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया इसको आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओ टी पी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओ टी पी फिलअप करने के बाद वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद not now पर क्लिक कर लेंगे। चलिए अब यहाँ पर सबसे पहले हम पास अप्लाई करेंगे। पास अप्लाई करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा है पास, आप इस पर क्लिक करेंगे। Apply for e pass oblique E P T O, इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है सेलेक्ट टाइप ऑफ पास, तो आप यहाँ पर प्लीज सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन दिया गया है, सबसे पहला यहाँ पर है पास, इसके बाद नीचे में है पीटीओ। तो जो भी आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। आज की इस वीडियो में आपको हम पास अप्लाई करने के लिए बताने वाले हैं, तो हम यहाँ पर पास सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए 2023 और 2024 दोनों का यहाँ पर शो कर रहा है। 2023 में जीरो लिखा हुआ है फुल सेट में और हाफ सेट में जीरो। 2024 में यहाँ पर देखिए हमने कोई भी पास अभी तक नहीं लिया है, तो यहाँ पर देखिए फुल सेट थ्री है और हाफ सेट यहाँ पर छः है। यदि आपको फुल सेट पास चाहिए तो आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर लेंगे, लेकिन यदि आपको हाफ सेट पास चाहिए तो आप यहाँ पर देखिए लिखा है हाफ सेट, आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर लेंगे। चलिए हमें यहाँ पर फुल सेट पास चाहिए तो हम यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए डिटेल शो कर रहा है, जो भी आपका डिटेल है। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है फ्रॉम स्टेशन, तो आप यहाँ पर स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे, आपको कहाँ से पास चाहिए। जैसे कि हमें सहरसा से पास चाहिए तो हम HSC लिख देते हैं। तो जो भी आपको स्टेशन से पास चाहिए यहाँ पर वह स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर टू स्टेशन, तो आपको कहाँ तक के लिए पास चाहिए आप यहाँ पर वह स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे। चलिए हमें दिल्ली तक का पास चाहिए, यहाँ पर देखिए आ गया न्यू दिल्ली, सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है ब्रेक जर्नी स्टेशन, तो आप यहाँ पर स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे जो भी स्टेशन पर आप ब्रेक लेना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर लिख देते हैं पटना, इस तरह सेलेक्ट कर लेंगे, ऐड पर क्लिक कर लेंगे। इसी तरीका से आप यहाँ पर और भी नाम फिलअप कर लीजिए, ऐड पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए ऐड होते जा रहा है। इस तरीका से आप यहाँ पर दो तीन स्टेशन का नाम फिलअप कर लेंगे जहाँ पर आप ट्रेन चेंज करना चाहते हैं, यानी कि यात्रा को ब्रेक करना चाहते हैं। यदि आप भाया स्टेशन का नाम जोड़ना चाहते हैं तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर आप भाया स्टेशन का नाम फिलअप कर लेंगे, जिस भी एरिया से आप जाना चाहते हैं। इसके बाद ऐड पर क्लिक कर लेंगे। चलिए फिलहाल इसको हम अनटिक कर लेते हैं। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपके फैमिली मेंबर का नाम शो करेगा, तो जो भी फैमिली मेंबर का आप पास लेना चाहते हैं आप यहाँ पर वह इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। हम यहाँ पर सभी में टिक कर लेते हैं। इसके बाद यदि आप अटेंडेंट का भी यहाँ पर पास लेना चाहते हैं तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद यदि आप अपने साथ साइकिल या फिर मोटरसाइकिल को भी ले जाना चाहते हैं तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। चलिए इसके बाद आप प्रीव्यू एंड जनरेट पास पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको डिटेल शो करेगा, तो आप यहाँ से प्रीव्यू चेक कर लेंगे। चलिए इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद जनरेट पास पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको पास का वैलिडिटी शो कर रहा है, तो जो भी यहाँ पर डेट शो कर रहा है इस डेट तक आपका पास वैलिड रहेगा। चलिए इसके बाद आप यस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया सक्सेस, साथ ही यहाँ पर देखिए यूपीआई नंबर शो कर रहा है, तो जो यहाँ पर आपको यूपीआई नंबर शो कर रहा है आप इस यूपीआई नंबर के माध्यम से ही पास पर ticket book कर पाएंगे। इसके अलावा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भी यूपीआई नंबर शो करता है। चलिए इसके बाद ओके पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपने जो भी पास अप्लाई किया है यहाँ पर वह पास शो करता है। यदि आपके मोबाइल नंबर पर यूपीआई नंबर शो नहीं करता है तो आप यहाँ पर सेंड एसएमएस पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल पर यूपीआई नंबर ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर सेंड ईमेल पर क्लिक करके ईमेल आईडी पर भी यूपीआई नंबर ले सकते हैं। अब हम यहाँ पर लॉग आउट हो जाएंगे। लॉग आउट करने के लिए आप प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद लॉग आउट पर क्लिक कर लेंगे। चलिए अब आपको हम यहाँ पर पास के माध्यम से train ticket book करने के लिए बताने वाले हैं। दोस्तों पास के माध्यम से train ticket book करने के लिए आप आईआरसीटीसी ऐप को डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे और इसमें आप लॉगिन कर लेंगे। चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। अब दोस्तों हम लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद आप ट्रेन पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद बुक टिकट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको जहाँ से लेके जहाँ तक टिकट चाहिए आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा है फ्रॉम, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको जहाँ से टिकट चाहिए आप यहाँ पर वह स्टेशन का नाम या फिर सिटी का नाम फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। हमें डीडीयू से टिकट चाहिए तो हम यहाँ पर डीडीयू लिखा है। इसके बाद हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर टू, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको कहाँ तक के लिए टिकट चाहिए तो आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। जैसे कि हमें नई दिल्ली तक टिकट चाहिए तो हम यहाँ पर लिख देते हैं न्यू दिल्ली, तो यहाँ पर देखा गया सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर डेट दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे और जो भी डेट में आपको टिकट चाहिए आप यहाँ पर वह डेट सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमें एक जून को टिकट चाहिए तो हम यहाँ पर एक जून सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है railway pass कंसेशन, तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सर्च ट्रेन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको ट्रेन शो करेगा, तो आप यहाँ पर चेक कर लेंगे जो भी ट्रेन में टिकट अवेलेबल है। जैसे कि आप यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस ट्रेन में टिकट अवेलेबल है थ्री एसी में। चूँकि हमने एसी का पास लिया है तो हम यहाँ पर थ्री एसी में ticket book करेंगे। आप यहाँ पर स्लीपर में भी ticket book कर सकते हैं। तो इसी तरीका से आप यहाँ पर चेक कर लेंगे। इसके बाद नीचे में देखिए आपको टिकट का प्राइस शो कर रहा है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है।
जब आप पास के माध्यम से train ticket book करते हैं तो एक रुपये भी नहीं लगता है। चलिए इसके बाद आप पैसेंजर डिटेल्स पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे, ओके पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है सेलेक्ट पैसेंजर, तो आप यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान देना है, जब आप पास के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मैसेज आता है जिसमें कि पैसेंजर का डिटेल रहता है लिखा हुआ, साथ ही उसमें एज और जेंडर रहता है लिखा हुआ। तो जो भी आपको पैसेंजर का डिटेल लिखा हुआ है वही डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करना है और आप यहाँ पर पैसेंजर का नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एज फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जेंडर, तो आप यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। आप जो भी व्यक्ति का यहाँ पर ticket book कर रहे हैं वह मेल है तो आप यहाँ पर मेल सेलेक्ट करेंगे, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप करते हैं। इसके बाद यहाँ पर बर्थ प्रीफरेंस, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे आपको कौन सा बर्थ चाहिए। तो यहाँ पर देखिए lower, middle, upper, side lower, side upper दिया गया है, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर लोअर सेलेक्ट करते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर है पास यूपीएन, तो आप यहाँ पर पास यूपीएन नंबर फिलअप करेंगे। जब आप यहाँ पर पास के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यूपीएन नंबर मिलता है। यहाँ पर देखिए आपको इस तरह से यूपीएन नंबर शो करेगा। आप इस यूपीएन नंबर को फिलअप करेंगे। यहाँ पर यूपीएन नंबर फिलअप करने के बाद इसके बाद यहाँ पर है पास बुकिंग कोड, तो आप यहाँ पर पास बुकिंग कोड फिलअप करेंगे। देखिए यहाँ पर आपके मोबाइल पर इस तरह से मैसेज आया होगा, तो यहाँ पर पिन लिखा हुआ है, आपको यह पिन फिलअप करना है। तो आप यहाँ पर पास बुकिंग कोड में पिन फिलअप कर लेंगे। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर ऐड पैसेंजर पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पैसेंजर ऐड हो चुका है। इसके बाद यदि आपको एक से ज़्यादा व्यक्ति का पासपोर्ट ticket book करना है तो आप यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक कर लेंगे और आप यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल फिलअप कर लेंगे, जैसा कि मैंने आपको डिटेल फिलअप करने के लिए बताया है। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद ऐड पैसेंजर पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पैसेंजर ऐड हो चुका है। चलिए इसके बाद आप रिव्यू जर्नी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे में देखिए फेयर में जीरो जीरो हो गया है। चलिए इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद येस पर क्लिक कर लेंगे। अब यह ticket book हो जाएगा, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो यहाँ पर ticket book किया है वह ticket book हो चुका है। यहाँ पर देखिए मैसेज भी आ चुका है। हमने जो यहाँ पर ticket book किया है वह कंफर्म ticket book हुआ है। यहाँ पर देखिए करंट स्टेटस में शो कर रहा है कंफर्म। चलिए इसके बाद हम बैक हो जाते हैं। चलिए अब यहाँ पर हमें रिटर्न ticket book करना है, तो हम यहाँ पर बुक टिकट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर फ्रॉम पर क्लिक करेंगे और जहाँ से आप टिकट लेना चाहते हैं आप यहाँ पर वह स्टेशन का नाम फिलअप कर लेंगे। जैसे कि हमें न्यू दिल्ली से चाहिए तो यहाँ पर न्यू दिल्ली आ चुका है, सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर टू, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जहाँ तक के लिए आप टिकट लेना चाहते हैं आप यहाँ पर वह स्टेशन का नाम फिलअप करेंगे। जैसे कि हमें डी डी यू तक चाहिए तो हम यहाँ पर डी डी यू सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लीजिए जो भी डेट में आप टिकट लेना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, ओके पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद यहाँ पर railway pass कंसेशन, तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सर्च ट्रेन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ट्रेन शो कर रहा है, तो जो भी ट्रेन में आप टिकट लेना चाहते हैं आप यहाँ पर वह ट्रेन सेलेक्ट कर लेंगे। आप यहाँ पर रिफ्रेश पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि ट्रेन में टिकट अवेलेबल है या फिर नहीं है। चलिए हमें यहाँ पर इस ट्रेन में टिकट लेना है। इसके बाद आप यहाँ पर डेट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर पैसेंजर डिटेल पर क्लिक करेंगे, ओके पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर नाम फिलअप करेंगे, यहाँ पर एज फिलअप कर लेंगे, यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर बर्थ प्रीफरेंस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे आपको कौन सा बर्थ चाहिए। जैसे कि हमें लोअर बर्थ चाहिए तो हम लोअर सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए इसके बाद यहाँ पर पास यूपीएन, तो आप यहाँ पर पास यूपीएन नंबर फिलअप करेंगे। पास यूपीएन नंबर फिलअप करने के लिए जब आप पास के लिए अप्लाई करते हैं तो पास अप्लाई करने के बाद आपके मोबाइल पर इस तरह का मैसेज सेंड किया जाता है। इसमें यहाँ पर देखिए यूपीएन नंबर लिखा हुआ है, तो आप यह यूपीएन नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पास बुकिंग कोड, तो आप यहाँ पर पास बुकिंग कोड फिलअप करेंगे। आपके मोबाइल पर इस तरह का मैसेज आया होगा और यहाँ पर देखिए लिखा है पिन, तो आप यह पिन यहाँ पर पास बुकिंग कोड में फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद ऐड पैसेंजर पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यदि आप एक से ज़्यादा व्यक्ति का पास पर ticket book कर रहे हैं तो आप यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक कर लेंगे और आप यहाँ पर पैसेंजर का डिटेल फिलअप कर लेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया है। इसके बाद रिव्यू जर्नी पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स शो करेगा। इसके बाद जो भी यहाँ पर कैप्चा दिया गया है इस कैप्चा को आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे, यस पर क्लिक कर लेंगे। अब यह ticket book हो जाएगा, तो आपको यहाँ पर कुछ देर तक वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यह ticket book हो चुका है। यदि आप टिकट को शेयर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर शेयर का आइकॉन पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से टिकट को शेयर कर सकते हैं, या फिर आप पीडीएफ पर क्लिक करके पीडीएफ के रूप में सेव भी कर सकते हैं। अब दोस्तों जो भी आपने ticket book किया है, यदि आप बाद में कभी भी टिकट देखना चाहते हैं, इसके बाद आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर माय बुकिंग पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने train ticket book किया है यहाँ पर वह शो करता है।
तो इस तरह से आप लोग ऑनलाइन पास अप्लाई कर सकते हैं, पास के माध्यम से train ticket book कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी एरर शो करता है तो आप हमें comment करना मत भूलिए। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।